भौकाल बनाए रखे के लिए भय बनाए के रखना बहुत जरूरी है।
The Kashmir files film को बॉक्स ऑफिस पर रिलीज हुए आज एक हफ्ता पूरा हो चुका है और फिल्म ने पहले हफ्ते में रिकॉर्ड तोड़ कमाई करके बॉक्स ऑफिस पर सुपरहिट का टैग हासिल कर लिया है। साथ ही साथ इस हफ्ते रिलीज होने वाली मेगा स्टार अक्षय कुमार की फिल्म बच्चन पांडे की भी एडवांस बुकिंग तीन दिन पहले शुरू हुई थी और इस फिल्म ने भी एडवांस बुकिंग में ताबड़तोड़ कमाई कर ली है। तो आज के इस वीडियो में बात करेंगे The Kashmir Files के शुरुआती सात दिनों के वर्ल्ड वाइड कलेक्शन के बारे में और बच्चन पांडे के एडवांस बुकिंग कलेक्शन के बारे में। तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं, देखते रहिएगा पूरा वीडियो। तो दोस्तों सबसे पहले अगर बात करें फिल्म Kashmir Files के बारे में, जिसे डायरेक्ट किया है vivek agnihotri ने और इस फिल्म में हमें देखने को मिल रहे हैं Anupam Kher और mithun chakravarti. बताना चाहूंगा दोस्तों फिल्म को जहां एक हफ्ता हो चुका है लेकिन फिर भी ये फिल्म डेली हाउसफुल जा रही है और फिल्म की जो स्क्रीन है वो भी हर दिन बढ़ती रही, जिसके चलते दोस्तों यहाँ पे The Kashmir Files ने अपने पहले हफ्ते में अपने बजट से पाँच गुना ज़्यादा कमाई कर ली है। जी हाँ दोस्तों, आपको बताना चाहूँगा कि The Kashmir Files का जो बजट है वो था सिर्फ 20 करोड़ रुपए, लेकिन बात करें फिल्म के अब तक के टोटल कलेक्शन के बारे में तो दोस्तों The Kashmir Files ने अपने पहले दिन वर्ल्ड वाइड कलेक्शन किया था चार करोड़ पच्चीस लाख रुपए का, दूसरे दिन कमाए थे दस करोड़ दस लाख रुपए, तीसरे दिन सत्रह करोड़ पच्चीस लाख रुपए, वही चौथे दिन सोलह करोड़ पच्चीस लाख रुपए और पांचवें दिन उन्नीस करोड़ दस लाख रुपए, वही छठे दिन कलेक्शन किया था इक्कीस करोड़ का। इसी के साथ दोस्तों The Kashmir Files का शुरुआती छः दिनों के अंदर वर्ल्ड वाइड कलेक्शन हो चुका था अठासी करोड़ यानी कि अट्ठासी करोड़ रुपए का। बात करें फिल्म के सातवें दिन के कलेक्शन की तो दोस्तों यहाँ पे The Kashmir Files अपने सातवें दिन भी पूरी तरह से हाउसफुल जा रही है और फिल्म को ऑल इंडिया में लगभग नब्बे परसेंट की ऑक्यूपेंसी मिली है, जो कि पूरी तरह से शानदार है। तो जो अभी तक रिपोर्ट आई है उसके मुताबिक The Kashmir Files अपने सातवें दिन टोटल कलेक्शन कर रही है लगभग अट्ठारह करोड़ का। इसी के साथ दोस्तों The Kashmir Files का पहले हफ्ते के अंदर वर्ल्ड वाइड कलेक्शन हो रहा है लगभग एक सौ छह करोड़ का। जी हाँ दोस्तों, फिल्म का बजट सिर्फ बीस करोड़ रुपए और फिल्म ने पहले हफ्ते में ही सौ करोड़ से ज़्यादा की कमाई कर ली, यानी कि the Kashmir files box office पर एक बहुत बड़ी ब्लॉकबस्टर हो चुकी है। लेकिन दोस्तों अब अगर नजर डालें बच्चन पांडे फिल्म की एडवांस बुकिंग के ऊपर तो दोस्तों बच्चन पांडे जो कि एक मास मसाला एंटरटेनिंग फिल्म है, जिस फिल्म में हमें बॉलीवुड के number one superstar mega star Akshay Kumar देखने को मिलेंगे। साथ ही साथ इस फिल्म में कृति सेनन, जैकलिन, अरशद वारसी, पंकज त्रिपाठी जैसे कलाकार हैं। बताना चाहूंगा दोस्तों इस फिल्म को कल रिलीज किया जाना है और फिल्म की जो एडवांस बुकिंग है वो आज सुबह तक एक तरह से डिसेंट रही, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे बच्चन पांडे फिल्म के जो मेकर्स है उन्होंने आज सुबह तक भी इस फिल्म की जो एडवांस बुकिंग है वो पूरे देश में शुरू नहीं की। कुछ कुछ शहरों में गिने चुने थिएटर के अंदर फिल्म की एडवांस बुकिंग शुरू हुई है, उसमें भी फिल्म ने एक डिसेंट कमाई कर ली। जी हाँ, आपको बता दूं कि बच्चन पांडे फिल्म ने आज सुबह तक यानी कि रिलीज होने के चौबीस घंटे पहले तक एडवांस बुकिंग में टोटल कमाई कर ली है तीन करोड़ पच्चीस लाख रुपए की।
जो कि एक तरह से डिसेंट कलेक्शन माना जा सकता है। हालांकि कल फिल्म रिलीज होने जा रही है तो पूरी उम्मीद है कि कल बच्चन पांडे बॉक्स ऑफिस पर एक बम्पर ओपनिंग ले सकती है। वैसे आपको क्या लगता है बच्चन पांडे फिल्म का जो फर्स्ट डे कलेक्शन है वो कितने करोड़ का होगा? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं और आपके अपने इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।